अगर चानल पर नहीं हो तो चानल को सब्स्राइब करो वीडियो को लाइक करो शेयर करो तो जैसे के आप देख पाड़े होगे आज मैं अन्बॉक्सिंग करने पाला हूँ आपको मिलता है यह कि यह गलर गडबा इसके अंदर के के अंदर आता है एक विफड गाइड जो कोई परता नहीं है यह सेटी गाइड और यह सीम एजेक्टर करने काम आते हैं और यह है इसका केस जो कि carbon fiber का बना हुआ है काफी soft है बट काफी strong है material काफी अच्छा है इस तपर में और है कुछ नहीं और देखते हैं और क्या है यह है फोन फोन गाप पर स्डाइड में पाग कर लिते हैं इसकी charger की तो यह है super dark charger की काफी बारी है मोटा है और यह सपोट करता है 60W charging की अलाग यह चारजर 65W किये और यह सपोट करेगा आपको 60W charging की छीक है इसके साथ ही आता है आपका टाइप सी केवल ठीक है यह टाइप सी केवल है डाटा केवल है जो कि चार्जिंग और डाटा ट्रांसपर दोनों वे गाम आता है और बॉक्स में कुछ है नहीं चलिए अब बात कर लगते हैं फोन की इस डब्ड़े को रखते हैं साइड में और बात करते हैं इसकी फोन की तो दोस्तों फोन जो है मैंने जो यह है वो रहे और अग्रिम और ये जो फोन है दोस्तों यह और अग्रिम ठीक है और यह सूपर एमिलेट स्क्रीन के साथ आता है सेलफी केमरा इसकी है 16 मेगा पिक्सल फ्रंट केमरा है बैक केमरा है 50 मेगा पिक्सल ओ आई एस जो की सोनी का बनाया हुआ है सोनी का और जल कमपनिया उसने यह बनाया वह अंदर 30 के अंदर आती है मैं आपको बतांगा आँ है तो यह यह जो फोन है ये जो और यह 8000 यप के साथ 128 bite के साथ है और इस की जो कलर वैर्याइंट है यह 3 में आती है एक औरrinaा आता है एक बलैक में आता है और एक आइगेस ब्लू में सायद आता है में लिटल बिट कॉन्फूज बट यह तीन कलर में आता है हलागे मुझे यह ग्रीन ही और ग्रीन काफी खुश्रत लगा याइस यूगें से चले फोन हो गया है और देखते हैं तो अने के बाद यह कुछ ऐसा दिखता है ठीक है कुछ ऐसा दिखता है बात करते हैं इसकी कैमरे की तो अगर मैं बैक कैमरा का बात करता हूं तो काफी जो पिक्चर निकल के आता है अगर मैं इसको जून भी करता हूं तो यह ब्लड नहीं होता है इसी लिए ओईस कैमरा इसमें लगा हुआ है ओईस का मतलब होता है यह ब्लड यह नहीं होगा इसवास नाइस ब्यूटिफू ठीक है एक फ्रंट केमरा की बात कर को तो सिक्ष disclose की है तो तो आपको उतनी उत्ती में श्लातना खास इस में मिलेगी नहीं देखने को इस वरक द्रशा किरो कि केमरा सब्सक्राइब काफ़ी बॉन्सुरी दूसरा बात करता हुँ इसकी तेव información काफ़ी काफी हलका है काफी 179 या 180 ग्राम की आसपास की है फोन जो की जबरदस्ट है ठीक है डिजाइन वाइज लुक वाइज तो काफी प्सरत है चलिए अब बात करते हैं इसकी इस्क्रीन रेजुलेशन की इस्क्रीन चलिए पहले में इसको करता हूं मैं कर लेता हूं अब देखता हूं इसके स्क्रीन डिश्ट ओके इसमें और एक खास बात है कि यह नॉन हैप्टिक का मतलब आप बहुत स्मूधली इसको यह देखो इत्मा इसमूधली आप इसको चला सकते हैं अगर आप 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 सोसल मेर्स आजका सभी उज़ करते हैं फेस्ट आपका लगा हुआ है इसका प्रोसेसर है वह है आपका स्वरी प्रोसेसर है जो की मीडिया टेक की है डायमेंड सिटी की है 90 हर्ट सूपर एमलोट इस्प्ले है 90 इसले काफी स्मूध है चलाने में ठीक है 60 वार्ट चार्जर दोता ही और ओएस का मतलब ही है चलिए इसको इसको मैं अच्छी है काफी जबर्दस्त है इस्टेडियो साउंड स्पिकर्स है यह वाउ आप जैसे की देखी पाड़े होगे यह अमने स्क्रीन है और इसको मैं वृत कि अविश्टिफू आज इसके जो साउंड प्वालिटी है वो भी जबर्दस्त है जबर्दस्त फोनेल पूचतों चलिए तो बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग के बारे में इसका जो प्राइस है वो है 8GB 128GB रोम के साथ आता है 27,000 की और क्योंकि यह ओफर प्राइस में था तो मुझे में परा है यह 26,000 यह यह जो फोन है वो 8GB 128GB रोम के साथ है इसका एक और वेडियेंट आता है 6GB रैम और 128GB रोम वो आता है आपका 25,000 में अगर आप आफर में लेते हैं तो वो करीब 24, 25, 24, 23 की पर जाती है कुछ बैंक्स ऑफर डेविट कार्ट्स काफर होते हैं तो उसमें और भी कम परता है ठीक है दूसरा इसका इसको इसक्रीन सेंसर है काफी मस्त तुरंट आफ होता है ठीक है मैंने अभी तक इसकी फिंगर प्रेंट सेंसर को भी टेस्ट नहीं किया बट वेरी फास्ट जहां तक मैंने इसको रिसर्च किया था या इसको अच्छा है ठीक है अकर मैं बात करूं कि आपको ये फोन लेना चाहिए कि नहीं लेना अचीए तो मैं रिकोमेंट करूंगा ये बट आर तो मैं उनको भूलूंगा कि आप यहों के वी ट्वेंटीटी के साथ आप जा सकते हो क्यूंकि उसका जो जबरदस्त है दूसरा इसमें जो सेल्फी केमरा है उतना आपको उतना कुछ खास मिलेगा नहीं नॉर्मल मतलब नॉर्मल से थोड़ा उपर का है बड़ एकदम से मैं नहीं बोल सकते हैं यह बहुत जाद अच्छा है दूसरा बात रहे गई इसकी जो बिल क्वालिटी है काफी अच्छी है अगर आपका बजट 30K के अंदर है 30K के अंदर में रेकोमेंड करूंगा यह फोन वन अप था बेस्ट फोन है ठीक है इसके साथ ही 5G का इसमें सपोर्ट है और 5G बैंड है हाला कि अगर आप इससे भी ज्यादा अगर हाइफाई रेट के पास जाओगे तो आपका जो बैंड है वह 7G तक का बैंड आ जाता है सपोर्ट में बट इसमें से 5G बैंड है यह थोड़ा मेरे को नेगटिव पॉइंट लगा इसका दूसरा इसका कोई नेगटिव पॉइं चलाने में काफी अच्छा है और 25,000 में और आपको क्या चाहिए तो रियल में के हिसाब से गुट इन बिल्ड अच्छा फोन है अगर आप मेरी रेकॉमेंडेशन अगर लेना चाहोगे तो यस यूपन गो फॉर इट अगर आपको लो रेट में जाना है तो आप ओपो रेट अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो चैनल को सब्स्ट्राइब करो दोस्तों अगर आपको लाइक करो चैनल को सब्स्राइब करो दोस्तों